नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों हिंदी शिक्षा शास्त्र के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। यहां पर दोस्तों आपको 30 इंपॉर्टेंट प्रश्न मिलने वाले हैं जो कि सभी टेट एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैं और यहाँ पर दोस्तों आपका आकलन भी होने वाला है। यदि इस तरह के आपके सामने तीस प्रश्न आ जाएंगे तो आप उसमें कितने नंबर ला सकते हैं, तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा और तीस प्रश्नों में आपको कितने नंबर आए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, अधिगम है। अधिगम क्या है? विषय वस्तु को याद करना, जीवन प्रयत्न चलने वाली प्रक्रिया, क्रमबद्ध रूप से तथ्यों को रटना या फिर तथ्यों को यांत्रिक रूप से पढ़ना। तो इतने समय में दोस्तों आप आ, मेरे कमेंट्स बॉक्स में या फिर अपनी कॉपी में भी इसका आंसर लिख सकते हैं और लास्ट में मुझे जरूर बताइएगा कि कितने नंबर आए आपको आज के तीस प्रश्नों में। तो अधिगम दोस्तों एक जीवन प्रयत्न चलने वाली प्रक्रिया है, तो यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। दूसरा प्रश्न है, भाषा सीखने में सहायक है परिवेश, परिवार, विद्यालय या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है परिवेश में, परिवार में और विद्यालय में, तीनों में ही भाषा सीखने में सहायक होती है। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो उपरोक्त सभी होगा। बच्चे अपना स्वयं का सामाजिक रूप में रचित भाषा तंत्र विकसित कर लेते हैं, यहाँ कथन है। जो कथन है दोस्तों ये किसका है? प्रेसी का है, चाम्स्की का है, वाइगोत्स्की का है या फिर स्किनर का है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो कथन है ये वाइगोत्स्की का है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है। यहाँ पर आपको बताना है कि कौन व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है, स्किनर है, चाम्स्की, वाइगोत्स्की या फिर पियाजे। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है स्किनर। स्किनर व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, भाषा सीखे जाने के क्रम में वैज्ञानिक पड़ताल भी साथ साथ चलती रहती है, यहाँ कथन किसका है? जो कथन है इसके बारे में आपको बताना है किसका है, चाम्स्की का है, और ओरेरिन का है, वाइगोत्स्की का है या फिर जिन पियाजे का है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो कथन है ये चाम्स्की का है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, विकास की भाषा प्रयोग की क्षमता अपरिपक्व है, इसका कारण हो सकता है। क्या हो सकता है दोस्तों इसका कारण? भाषा अधिगम में अरुचि, समृद्ध भाषी परिवेश का अभाव, शारीरिक या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है भाषा अधिगम में अरुचि, समृद्ध भाषी परिवेश का अभाव और शारीरिक, ये तीनों ही विकास की भाषा प्रयोग की क्षमता अपरिपक्व है, इसका कारण हो सकते हैं। यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला रहेगा, उपरोक्त सभी। सातवां प्रश्न है, बच्चों में सर्वप्रथम भाषा का विकास किस रूप में होता है? सांकेतिक, मौखिक, लिखित या फिर निर्धारित नहीं किया जा सकता। तो बच्चों में जो सर्वप्रथम भाषा का विकास होता है दोस्तों वो सांकेतिक रूप में होता है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा।
बच्चों के भाषी विकास में सहायक है। यहाँ पर आपको बताना है बच्चों के भाषी विकास में कौन सहायक है, विद्यालय है, सांस्कृतिक कार्यक्रम है, भाषण है या फिर ये सभी है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो बच्चों के भाषी विकास में सहायक है दोस्तों वो विद्यालय भी है, सांस्कृतिक कार्यक्रम भी है और भाषण भी है, तीनों ही बच्चों के भाषी विकास में सहायक है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो ये सभी होगा। अगला प्रश्न है, भाषा साधन है व्यक्तित्व के निर्माण का है, सामाजिक सांस्कृतिक पहचान का है, व्यक्ति की पहचान का है या फिर उपरोक्त सभी। तो जो भाषा होती है दोस्तों वो व्यक्तित्व के निर्माण का, सामाजिक सांस्कृतिक पहचान का और व्यक्ति की पहचान का, इन तीनों का ही साधन होती है या फिर साधन है। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर होगा वो उपरोक्त सभी होगा। भाषा इन तीनों का ही साधन है। तो यहाँ पर सही आंसर होगा फोर्थ वाला। अगला प्रश्न है, बालकों के भाषा सीखने में रिक्त स्थान तथा रिक्त स्थान एक महत्वपूर्ण भूमिका भूमिका निभाते हैं। विद्यालय परिवार, समाज परिवार, समाज विद्यालय या फिर परिवार पड़ोसी। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है बालकों के भाषा सीखने में समाज तथा परिवार एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, शिक्षण की त्रिआयामी प्रक्रिया के तीन आयाम हैं, कौन से हैं तीन आयाम? अध्यापक छात्र व विषय वस्तु, छात्र विषय वस्तु व शिक्षण प्रक्रिया, छात्र अध्यापक व शिक्षण प्रक्रिया या फिर अध्यापक शिक्षण प्रक्रिया व विषय वस्तु। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जो शिक्षण की त्रिआयामी प्रक्रिया के जो तीन आयाम होते हैं दोस्तों वो अध्यापक, शिक्षण प्रक्रिया व विषय वस्तु होते हैं। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण में मातृभाषा का महत्व नहीं है। यहाँ पर आपको बताना है जो भाषा शिक्षण होता है उसमें मातृभाषा का कौन सा महत्व नहीं है। चार विकल्पों में से आपको बताना है। बच्चों के अनुभव उनकी मातृभाषा में होते हैं। भाषाई कौशलों में निपुणता प्राप्त करने के लिए मातृभाषा में शिक्षण शिक्षण प्रक्रिया में बाधक होता है या फिर शिक्षक शिक्षार्थियों के मध्य संप्रेषण स्थापित करने में सहायक है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है मातृभाषा में शिक्षण शिक्षण प्रक्रिया में बाधक होता है। यहाँ भाषा शिक्षण में मातृभाषा का महत्व नहीं है। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, यहाँ पर आपको बताना है भाषा शिक्षण का उद्देश्य कौन सा नहीं है। रचनात्मकता का विकास, आत्माभिव्यक्ति, विषय वस्तु को समझने की योग्यता का विकास या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है वो उपरोक्त में से कोई नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो तीन विकल्प आपको दिख रहे हैं ये तीनों ही भाषा शिक्षण के उद्देश्य है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला रहेगा, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया था कि जो भाषा शिक्षण का उद्देश्य कौन सा नहीं है। तो यहाँ पर तीनों ही विकल्प भाषा शिक्षण के उद्देश्य है, इसलिए यहाँ पर हमारा फोर्थ वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, अध्यापक द्वारा छात्रों की क्षमता के अनुसार पाठ को पढ़ाना कौन सा सिद्धांत है? व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत है, साहचर्य का सिद्धांत है, चयन का सिद्धांत है या फिर अनुबंध का सिद्धांत है? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है अध्यापक द्वारा छात्रों की क्षमता के अनुसार पाठ को पढ़ाना चयन का सिद्धांत है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। बी एफ स्किनर का संबंध है किससे है? पुनर्बलन के सिद्धांत से, मातृभाषा शिक्षण के सिद्धांत से है, बाल केंद्रित के सिद्धांत से है या फिर जीवन समन्वय के सिद्धांत से है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है बी एफ स्किनर का जो संबंध है दोस्तों वो पुनर्बलन के सिद्धांत से है। यहाँ पर ए वाला विकल्प या फिर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, अध्यापक छात्रों को पढ़ाने के लिए चित्रों का प्रयोग करता है। अध्यापक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में किस सिद्धांत का प्रयोग करता है? कौन से सिद्धांत का प्रयोग करता है? साहचर्य का सिद्धांत, बाल केंद्रित का सिद्धांत, अनुपात एवं क्रम का सिद्धांत या फिर निश्चित उद्देश्य एवं पाठ सामग्री का सिद्धांत। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है अध्यापक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में साहचर्य सिद्धांत का प्रयोग करता है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षक विद्यार्थियों की बौद्धिक क्षमता के अनुसार पाठ्य विषय का चयन करता है, वहाँ पालन करता है। किसका करता है? ज्ञात से अज्ञात के नियम का, अनिश्चित से निश्चित के नियम का, मनोवैज्ञानिक से तार्किक के नियम का या फिर विशेष से सामान्य के नियम का। तो वहाँ जो पालन करता है दोस्तों वो मनोवैज्ञानिक से तार्किक के नियम का पालन करता है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण का नियम नहीं है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा भाषा शिक्षण का नियम नहीं है। विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, निश्चित से अनिश्चित की ओर, आगमन से निगमन की ओर या फिर विशेष से सामान्य की ओर। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो निश्चित से अनिश्चित की ओर, ये भाषा शिक्षण का नियम नहीं है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षक के लिए आवश्यक है। यहाँ पर आपको बताना है भाषा शिक्षक शिक्षक के लिए क्या आवश्यक है। स्वयं का मूल्यांकन करने की योग्यता, छात्रों का मूल्यांकन करने की योग्यता, नवाचारों का ज्ञान या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है स्वयं का मूल्यांकन करने की योग्यता, छात्रों का मूल्यांकन करने की योग्यता और नवाचारों का ज्ञान, ये तीनों ही भाषा शिक्षक के लिए आवश्यक है। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर होगा वो उपरोक्त सभी होगा, यानी हमारा यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प सही रहेगा। बीसवां प्रश्न है, बालकों द्वारा शब्दों या वर्णों में अंतर करना आधारित है व्याकरण पर, विभेदीकरण पर, शब्द संरचनाओं पर या फिर पाठ्य पुस्तकी ज्ञान पर। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है बालकों द्वारा शब्दों या वर्णों में अंतर करना जो आधारित है दोस्तों वो विभेदीकरण पर है। यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, ज्ञात से अज्ञात के नियम का प्रतिपादन होता है निगमन विधि में, खेल विधि में, आगमन विधि में या फिर समवाय विधि में। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो ज्ञात से अज्ञात के नियम का प्रतिपादन होता है दोस्तों वो आगमन विधि में होता है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा।
व्याकरण शिक्षण के संबंध में उचित कथन है। यहाँ पर आपको बताना है व्याकरण शिक्षण के संबंध में कौन सा उचित कथन है। चार विकल्पों में से आपको सही विकल्पों का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा विद्यार्थियों को भाषा के नियमबद्ध स्वरूप में परिचित करवाया जाता है और विद्यार्थियों को भाषा के शुद्ध रूप का प्रयोग करने के लिए प्रेरित किया जाता है। दोनों ही कथन दोस्तों व्याकरण शिक्षण के संबंध में उचित है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, व्याकरण को भाषा का शरीर कहा है। दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, व्याकरण को भाषा का शरीर किसने कहा है? डॉक्टर स्वीट ने, महर्षि पतंजलि ने, डॉक्टर जेगर ने या फिर कामता प्रसाद गुरु ने। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है व्याकरण को भाषा का शरीर डॉक्टर स्वीट ने कहा है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, व्याकरण शिक्षण से संबंधित नियम नहीं है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा व्याकरण शिक्षण से संबंधित नियम नहीं है। अनिवार्य अनिवार्यता का नियम, व्यर्थता का नियम, समन्वित शिक्षण का सिद्धांत या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा उपरोक्त में से कोई नहीं। व्याकरण शिक्षण से संबंधित नियम यहाँ पर उपरोक्त में से कोई नहीं है, क्योंकि अनिवार्यता का नियम, व्यर्थता का नियम और समन्वित शिक्षण का सिद्धांत ये तीनों ही व्याकरण शिक्षण से संबंधित नियम है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा फोर्थ वाला। अगला प्रश्न है, भाषा में निपुणता प्राप्त करने के लिए आवश्यक है व्याकरण के नियमों का कंठस्थ करना, कविताओं का पाठ करवाना, समृद्ध भाषिक परिवेश उपलब्ध करवाना या फिर निबंध लेखन करवाना। चार विकल्प दिए हैं, यहाँ पर सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा समृद्ध भाषिक परिवेश उपलब्ध कराना भाषा में निपुणता प्राप्त करने के लिए आवश्यक है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य है ध्वनियों के मध्य के सूक्ष्म अंतर से परिचित करवाना, भाषा की संरचना का ज्ञान प्रदान करना, भाषा की अशुद्धता को पहचानने की योग्यता का विकास करना या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है ध्वनियों के मध्य के सूक्ष्म अंतर से परिचित करवाना, भाषा की संरचना का ज्ञान प्रदान करना और भाषा की अशुद्धता को पहचानने की योग्यता का विकास करना, ये तीनों ही व्याकरण शिक्षण के उद्देश्य है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो उपरोक्त सभी होगा। फोर्थ वाला विकल्प हमारा यहाँ सही होगा। अगला प्रश्न है, व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। अब आपको बताना है कौन सा व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। नवीन भाषा सीखने में सहयोग करना, व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ करवाना, व्याकरण सम्मत भाषा का प्रयोग करने के लिए प्रेरित करना या फिर भाषा की प्रकृति का ज्ञान करवाना। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ करवाना, ये व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, व्याकरण के नियमों को कंठस्थ नहीं करवाया जाता पुस्तक विधि में, आगमन विधि में, निगमन विधि में या फिर सूत्र विधि में। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है आगमन विधि में व्याकरण के नियमों को कंठस्थ नहीं करवाया जाता। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, मुकेश अपनी कक्षा में विद्यार्थियों को विभिन्न लेखकों से वार्तालाप के अवसर उपलब्ध करवाता है। वह व्याकरण शिक्षण के लिए प्रयोग करता है भाषा संसर्ग विधि, प्रत्यक्ष भाषा शिक्षण विधि, समवाय विधि या फिर सहसंबंध विधि। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है वह व्याकरण शिक्षण के लिए प्रत्यक्ष भाषा शिक्षण विधि का प्रयोग करता है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला और लास्ट प्रश्न है, भाषा की शिक्षिका विद्यार्थियों को व्याकरण के नियमों से परिचित करवाने के लिए वर्ग पहेली का प्रयोग करती है। वहाँ किसका प्रयोग करती है? प्रयोग विधि का, व्यवहारिक व्याकरण शिक्षण विधि का, खेल विधि का या फिर पुस्तक विधि का। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है वहाँ खेल विधि का प्रयोग करती है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। तो आज के जो तीस प्रश्न दोस्तों यहीं पर समाप्त होते हैं। आज के तीस प्रश्न में आपको कितने नंबर आए कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। जल्द ही एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद।